जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे दिसंबर माह के तीसरे सप्ताह के बारे में, यानी पंद्रह दिसंबर से 21 दिसंबर 2022 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए दिसंबर माह का तीसरा सप्ताह कैसा होगा, इस सप्ताह में कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा, ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या असर पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों बात करें इस सप्ताह में ग्रहों की स्थिति के बारे में, तो मंगलदेव पूरे सप्ताह आपके छठे भाव में वक्री अवस्था में होंगे। तो ऐसे में वक्री मंगल का असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा। ये यहां आप पर कार्य का बोझ अधिक डालेंगे, जिससे कई बार आप मानसिक रूप से परेशान हो सकते हैं। लेकिन इस दौरान की गई कठिन परिश्रम, कठिन मेहनत आपको सफलता की ओर आगे अग्रसर करेगी। इस दौरान आपका कोई भी शत्रु, कोई भी विरोधी आपके सामने नहीं टिक पाएगा, यानी आप विजयी होंगे। और यहां मंगल की दृष्टि आपके बारहवें भाव पर होगी, तो ऐसे में विदेशी मामलों से आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। यात्रा पर जाने के योग बनेंगे, यात्रा आपके लिए सुखद होगी। बुधदेव यहां आपकी ही राशि में विराजमान है और बुधदेव के साथ शुक्रदेव भी आपकी राशि में विराजमान है, यानी लग्न भाव में बुध और शुक्र की युति है और इन दोनों की युति से लक्ष्मी नारायण योग बना हुआ है। सप्ताह की शुरुआत में सूर्य आपके द्वादश भाव में विराजमान होंगे और 16 दिसंबर को सूर्य भी आपकी राशि में विराजमान होंगे और यहां फिर आपकी ही राशि में लग्न भाव में तीन ग्रह एक साथ विराजमान होंगे, सूर्य, बुध और शुक्र। सूर्य और बुध आपके लग्न भाव में बुधादित्य योग बनाएंगे, बुध और शुक्र आपके लग्न भाव में लक्ष्मी नारायण योग बनाएंगे। तो ऐसे में यह समय छात्रों के लिए बेहद खास होगा। साथ ही व्यापार व्यवसाय से जुड़े लोगों को भी अच्छे खासे परिणाम देखने को मिलेंगे। बुधादित्य योग जिस भाव में बनता है वह उसे मजबूत यानी प्रबल बनाने का काम करता है और यह योग विशेष फल प्रदान करता है। तो आपके लग्न भाव में बुधादित्य योग के बनने से आपको मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी। साथ ही कैरियर के प्रति आप गंभीर होंगे। ऐसे में आप अपने लक्ष्य की पूर्ति के लिए प्रयासरत रहेंगे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल भी होंगे। ऐसे में अच्छा धन लाभ होगा।
आपके द्वारा किए गए प्रयास, की गई मेहनत आपको कोई अच्छा अवसर प्रदान करेगी और साथ ही यह समय छात्रों को भी शुभ परिणाम देने वाला होगा। और लक्ष्मी नारायण योग में व्यक्ति के जीवन में लक्ष्मी जी की विशेष कृपा होती है, धन संबंधी सभी समस्याएँ खत्म होती हैं और इसके साथ ही सुख समृद्धि और शांति प्राप्त होती है। ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को प्रेम और सुख का कारक ग्रह माना जाता है। ये लग्जरी लाइफ आदि के कारक कारक ग्रह भी हैं। तो इस दौरान आप अपनी बुद्धि और प्रतिभा से जीवन में हर प्रकार के सुखों को प्राप्त करने वाले होंगे। जीवन में धन की कोई कमी नहीं होगी और इस योग के बनने से आय के एक से अधिक स्रोत आपको मिलेंगे और कार्यों से अच्छा धन लाभ प्राप्त होगा। पारिवारिक जीवन सुखद होगा। लक्ष्मी नारायण योग के बनने से आपके जीवन में चार चाँद लगेंगे और शिक्षा के मामले में भी विशेष सफलता प्राप्त करेंगे। ऐसे में लोग आपकी प्रतिभा को देखकर आपकी सराहना करेंगे। तो बनने वाले ये योग आपको शिक्षा के मामले में, ज्ञान के मामले में विशेष सफलता प्रदान करेंगे। आपको अपने व्यापार में, व्यवसाय में अच्छे मुकाम हासिल होंगे और यह सप्ताह आपको कार्य क्षेत्र में अच्छी सफलता देने वाला होगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। देवगुरु बृहस्पति आपके चतुर्थ भाव में विराजमान होंगे, जो कि आपके कैरियर और व्यवसाय के भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो ऐसे में आपको अपने कैरियर में अच्छी उन्नति के अवसर दिखाई देंगे। व्यवसाय, व्यापार आगे बढ़ेगा, अच्छा लाभ प्राप्त होगा। साथ ही पारिवारिक सुख में वृद्धि होगी, माता पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा। इस दौरान मकान, भवन, भूमि, वाहन आदि का सुख भी आपको प्राप्त होगा और यह समय प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए काफी उत्तम साबित होगा। कर्मफलदाता शनिदेव आपके द्वितीय भाव में मार्गीय अवस्था में है, तो ऐसे में शनि का धन भाव में सीधी चाल से चलना आपके वारे न्यारे करने वाला होगा। यह समय आपके लिए गोल्डन साबित होगा, क्योंकि शनि की साढ़े साती का आखिरी समय चल रहा है और शनि की स्थिति भी काफी शुभ है और सीधी चाल से चल रहे हैं, क्योंकि जब कोई ग्रह सीधी चाल से चलता है और शुभ भाव में स्थित होता है तो वह अच्छे परिणाम देने वाला होता है। तो शनि यहाँ आपकी धन संबंधी सभी समस्याओं को खत्म करेंगे, परिवार में सुख शांति प्रदान करेंगे और शनि की कृपा दृष्टि आप पर बनी होगी।
राहु आपके पंचम भाव में विराजमान होंगे और केतु आपके लाभ भाव में विराजमान होंगे। तो यहाँ राहु और केतु की स्थिति भी आपके लिए सकारात्मक साबित होगी। तो इस सप्ताह में आपको अपने स्वास्थ्य में भी सुधार देखने को मिलेगा, यानी आप शारीरिक समस्याओं से निजात पाने में कामयाब होंगे। सूर्य अनुकूल दशा में नौवें भाव के स्वामी के रूप में पहले भाव में मौजूद होंगे। तो इस दौरान सप्ताह के दूसरे हिस्से में आपको आर्थिक तौर पर कोई बड़ा फायदा होगा, जिसके कारण नया घर, वाहन खरीदने का प्लान कर सकते हैं। परिवार के लोग और आप खुश दिखाई देंगे। इस सप्ताह में ऐसा कोई कार्य पूरा होगा जो लंबे समय से टलता आ रहा है और आपके किए गए प्रयास, आपकी की गई मेहनत को देखकर आपके परिवार वाले भी आपसे खुश नजर आएंगे। वहीं केतु आपके ग्यारहवें भाव में मौजूद है, इसलिए यह सप्ताह जीवन में कार्यक्षेत्र से जुड़ी कई चुनौतियां लेकर भी आएगा। तो ऐसे में संभव है कि इस दौरान आपको नए टारगेट, लक्ष्य दिए जाएं। इसलिए मुश्किल मामलों से बचने के लिए आपको अपने संपर्क उपयोग करने की आवश्यकता होगी। इस सप्ताह समय आपकी प्रतीक्षा लेगा, क्योंकि संभव है कि आप अपनी किसी मुख्य विषय की किताब या उसके नोट्स को कहीं रखकर भूल जाएं, जो आपको मानसिक तनाव दे सकता है। ऐसे में छोटी-छोटी बातों को लेकर झुंझलाहट महसूस होगी, इसलिए शांत रहें और शांत मन से उसका समाधान ढूंढने की कोशिश करें। और इस सप्ताह में बनने वाले योग, ग्रह नक्षत्र आपको सकारात्मक रूप से प्रभावित करेंगे। यह सप्ताह आपके व्यापार व्यवसाय के हिसाब से काफी लाभदायी साबित होगा। छात्रों को भी अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे, स्वास्थ्य में सुधार होगा और पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।